नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बीएड प्रवेश प्रक्रिया से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल का आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हमारे जितने भी नए वीडियो हैं उनको नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, Chhattisgarh राज्य के निजी शिक्षा महाविद्यालयों में संचालित बीए बीएड, बीएससी बीएड पाठ्यक्रम व शासकीय डाइट बीटीआई निजी शिक्षा महाविद्यालयों में संचालित डीएलएड पाठ्यक्रम 2020-21 में प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ किया जा रहा है। बीए बीएड, बीएससी बीएड पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए Chhattisgarh राज्य में इन पाठ्यक्रमों के लिए प्रचलित प्रवेश नियमों अनुसार पात्र इच्छुक अभ्यर्थी दिनांक 25/9/2020 से निर्धारित राशि का प्रक्रिया शुल्क ऑनलाइन भुगतान करके अपना पंजीयन ऑनलाइन करा सकते हैं। इसी प्रकार डीएलएड पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए Chhattisgarh डीएलएड प्रवेश नियम 2007 के अनुसार पात्र व इच्छुक अभ्यर्थी दिनांक 6 अक्टूबर 2020 से निर्धारित राशि का ऑनलाइन भुगतान करके अपना पंजीयन करा सकते हैं। आवंटन कार्यक्रम जो है निम्नानुसार है। विवरण चरणवार। प्रथम चरण विकल्प फॉर्म ऑनलाइन जमा करने की तिथि। प्रथम चरण जो है इसका दिनांक है 25/9/2020। बीए बीएड बीएससी बीएड 25/9/2020 से शुरू होकर 3/10/2020 तक और डीएलएड इसके लिए है 6/10/2020 से शुरू होकर 16/10/2020 तक। यह जो है प्रथम चरण है। इसके बाद दावा आपत्ति के लिए प्रथम चरण की आवंटन सूची जारी करना एवं दावा आपत्ति, इसके लिए बीए बीएड और बीएससी बीएड इसके लिए दिनांक है 6/10/2020 से 7/10/2020 तक और डीएलएड के लिए है 20/10/2020 से 21/10/2020 तक। प्रथम चरण की आवंटन सूची जारी करना, इसके लिए जो है डेट निर्धारित है 12/10/2020। यह जो है बीए बीएड और बीएससी बीएड के लिए है। इसी तरह डीएलएड के लिए है 23/10/2020। इसके बाद दोस्तों प्रथम चरण में आवंटित छात्रों द्वारा महाविद्यालय में प्रवेश के लिए निर्धारित तिथि है बारह दस दो हज़ार बीस से उन्नीस दस दो हज़ार बीस, ये बीएड वालों के लिए है। इसी तरह डीएलएड वालों को जो है तेईस दस दो हज़ार बीस से उनतीस दस दो हज़ार बीस तक जो है प्रवेश लेना है। इसके बाद रिक्त सीटों की जानकारी, यह जो है बीएड वालों का इक्कीस दस दो हज़ार बीस को और डीएलएड वालों को इकतीस दस दो हज़ार बीस को। इसके बाद दोस्तों द्वितीय चरण, द्वितीय चरण विकल्प फॉर्म ऑनलाइन जमा करने की तिथि बीएड वालों का है तेईस दस दो हज़ार बीस से सत्ताईस दस दो हज़ार बीस और डीएलएड वालों का है तीन ग्यारह दो हज़ार बीस से नौ ग्यारह दो हज़ार बीस। इसके बाद दावा आपत्ति के लिए द्वितीय चरण की आवंटन सूची जारी करना एवं दावा आपत्ति बीएड वालों के लिए है उनतीस दस दो हज़ार बीस से इकतीस दस दो हज़ार बीस। इसी तरह जो है डीएलएड इनके लिए है ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बीस से बारह ग्यारह दो हज़ार बीस। द्वितीय चरण की आवंटन सूची जारी करना, इसके लिए निर्धारित तिथि है बीएड वालों के लिए तीन ग्यारह दो हज़ार बीस को जो है आवंटन सूची जारी की जाएगी और डीएलएड वालों का अठारह ग्यारह दो हज़ार बीस को। द्वितीय चरण में आवंटित छात्रों द्वारा महाविद्यालय में प्रवेश के लिए निर्धारित तिथि है बीएड वालों के लिए है तीन ग्यारह दो हज़ार बीस से सात ग्यारह दो हज़ार बीस। इसी तरह डीएलएड वालों के लिए है अठारह ग्यारह दो हज़ार बीस से चौबीस ग्यारह दो हज़ार बीस। रिक्त सीटों की जानकारी पुनः जो है नौ बीएड वालों का नौ ग्यारह दो हज़ार बीस को दी जाएगी और डीएलएड वालों का छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बीस को। इसके बाद तृतीय चरण, तृतीय चरण विकल्प फॉर्म ऑनलाइन जमा करने की तिथि है बीओ बीएड वालों के लिए है ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बीस से सत्रह ग्यारह दो हज़ार बीस एवं डीएलएड वालों के लिए है अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बीस से तीन बारह दो हज़ार बीस। इसके बाद दावा आपत्ति के लिए तृतीय चरण की आवंटन सूची जारी करना एवं दावा आपत्ति बीएड वालों के लिए है उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बीस से तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस और डीएलएड वालों के लिए है पाँच बारह दो हज़ार बीस से सात बारह दो हज़ार बीस। इसके बाद तृतीय चरण की आवंटन सूची जो है जारी करना बीएड वालों का जारी होगा पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बीस को और डीएलएड वालों का होगा नौ बारह दो हज़ार बीस को। तृतीय चरण में आवंटित छात्रों द्वारा महाविद्यालय में प्रवेश के लिए निर्धारित तिथि है पच्चीस एक दो हज़ार बीस से एक बारह दो हज़ार बीस। यह जो है बीएड वालों के लिए है। इसी तरह डीएड वालों के लिए है, डीएलएड वालों के लिए नौ बारह दो हज़ार बीस से पंद्रह बारह दो हज़ार बीस। ठीक दोस्तों, यह जो है चरण के अनुसार है। इसके बाद राज्य में इन पाठ्यक्रमों के लिए सीट्स की संख्या निम्नानुसार है।
बीए बीएड इसके लिए महाविद्यालय की संख्या है निजी दो और कुल सीट है सौ निजी में। इसी तरह बीएससी बीएड इसके लिए भी महाविद्यालय की संख्या है निजी है, यह भी दो सीट है, दो महाविद्यालय हैं और कुल सीट है सौ। डीएलएड इसके लिए जो है शासकीय अठारह महाविद्यालय है और सत्तर निजी, कुल जो है। इसके बाद इसमें सीट की जो संख्या है वो है शासकीय में सत्रह सौ पचास और निजी में है चार हज़ार आठ सौ बीस, कुल छः हज़ार पाँच सौ सत्तर जो सीट हैं। सामान्य विवरण इस प्रकार है। सत्र 2020-21 में प्रवेश हेतु बीए बीएड, बीएससी बीएड या डीएलएड पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु प्रचलित प्रवेश नियमों में कोविड नाइन्टीन की विश्वव्यापी महामारी एवं संक्रमण के खतरे को दृष्टिगत रखते हुए आंशिक परिवर्तन किया गया है तथा सीटों का आवंटन बारहवीं की परीक्षा के प्राप्तांकों के आधार पर मेरिट क्रम बनाकर किए जाने का प्रावधान रखा गया है। आवंटन प्रक्रिया तीन चरणों में होगी। तीनों चरण का आवंटन कार्यक्रम आवंटन प्रक्रिया के प्रारंभ होने के तीन से चार दिवस पूर्व S C E R T Raipur के website H T T P colon slash slash S C R T dot C G dot government dot in व तीन बहुप्रसारित दैनिक समाचार पत्रों में दिया जाएगा। विस्तृत प्रवेश प्रक्रिया नियम, शर्तें व शुल्क तथा महाविद्यालय की सूची S C E R T Raipur के वेबसाइट में प्रक्रिया प्रारंभ होने के तीन दिवस पूर्व अभ्यर्थी देख सकते हैं। अभ्यर्थियों को यह सलाह दी जाती है कि वे पंजीयन करने के पूर्व इन नियमों शर्तों का अध्ययन अवश्य कर लेवें तथा यह सुनिश्चित कर लेवें कि वे इन पाठ्यक्रमों के लिए पात्र हैं। अभ्यर्थी बीए बीएड, बीएससी बीएड व डीएलएड के लिए पंजीयन एवं विकल्प फॉर्म एससीईआरटी के वेबसाइट में उपलब्ध ऑनलाइन जाकर चिप्स के वेबसाइट के लिए दिए गए लिंक का उपयोग कर या चिप्स के वेबसाइट में सीधे निर्धारित तिथियों में कर सकेंगे। पूछताछ व दावा आपत्ति अभ्यर्थी ईमेल में तथा पूछताछ के लिए दूरभाष क्रमांक seven four seven zero four seven zero six zero nine में संपर्क कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसी तरह यदि आपको ईमेल जानना है तो ईमेल है support S L C M at the rate C G chips dot in में। ठीक है दोस्तों, इससे संबंधित यदि आपको कोई भी अन्य जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, थैंक यू दोस्तों, थैंक यू।